Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बहुत ही प्रोमिनेंट और renowned economic thinker and political leader Romesh Chandra Dutt के economic ideas को डिस्कस करेंगे। किस तरीके से इन्होंने इंडिया की poverty से रिलेटेड आइडियाज़ दिए थे, कैसे ये ब्रिटिश कॉलोनियल सिस्टम को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते थे और क्या-क्या इन्होंने मेथड्स दिए थे poverty को इरेडिकेट करने के लिए, और भी जो इनके इंपॉर्टेंट economic ideas है पॉलिटिकल फ्रीडम को लेकर या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट को लेकर, ट्रेड को लेकर, प्रोटेक्शन की पॉलिसी को लेकर, फिस्कल पॉलिसी को लेकर, इन सभी चीज़ों को इस वीडियो में हम लोग ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। लेकिन इस वीडियो का जो हमारा मेन थीम है वो the ideas of poverty and eradication of poverty ही रहेगा, क्योंकि रोमेश चंद्र दत्त का जो इंटायर economic thought है वो poverty पर ही बेस है। इन्होंने poverty के कई सारे कारण बताए थे, उसका निवारण भी बताए हैं, तो उसी को हम लोग यहाँ पर इनको कवर करेंगे। So without wasting much time let us start with the economic ideas of Romesh Chandra Dutt.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
देखिए, रोमेश चंद्र दत्त जो है ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल लीडर थे। इन्होंने कई सारी बुक्स लिखी थी और काफ़ी ज़्यादा इन्होंने इंडिया का जो डेवलपमेंट है वो किस तरीके से ब्रिटिश कॉलोनियल सिस्टम के अंडर में आकर हिंडर हो रहा है, किस तरीके से ख़राब होती जा रही है, इंडिया का जितना भी बैकवर्डनेस है, जो भी प्रॉब्लम्स है, उन सबको कहीं ना कहीं इन्होंने ब्रिटिश रूल से ही रिलेट करते हुए ये Britishers को ही इसका ज़िम्मेदार माना था। और उससे रिलेटेड इन्होंने कई सारे आर्टिकल्स लिखे, कई सारी बुक्स लिखी, जैसे इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये इनकी पहली इंपॉर्टेंट बुक है जिसमें इनके economic ideas दिए हुए हैं। दूसरी जो इनकी इंपॉर्टेंट बुक है वो है फेमाइंस इन इंडिया, यहीं पर इनका जो poverty का आइडिया है वो भी ये देते हैं, जिसको हम लोग आगे वीडियो में डिस्कस भी करेंगे। देखिए, ये ना केवल एक इकोनॉमिक थिंकर थे बल्कि ये बहुत ही बड़े पॉलिटिकल लीडर भी रहे हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के। तो हर जगह पर जहाँ जहाँ पर इनके कंसेप्ट्स इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे वहीं कहीं ना कहीं आपको पॉलिटिक्स भी दिखेगी, पॉलिटिकल आइडियाज़ भी इनके दिखेंगे। तो आपको दोनों को ही इनकॉर्पोरेट करके इनके बारे में जानना चाहिए। सबसे पहला जो इनका आइडिया आता है वो क्या है कि पॉलिटिकल फ्रीडम और इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है ये साथ में इंटरडिपेंडेंट है, यानी बिना पॉलिटिकली फ्री हुए कोई भी इकोनॉमी, कोई भी कंट्री जो है वो प्रोग्रेस कर ही नहीं सकती है। इंडिया को ये मानते थे कि यार इंडिया जो है वो तो ब्रिटिश कॉलोनियल सिस्टम के अंडर में, ब्रिटिश रूल के अंडर में, जब हम लोग पॉलिटिकली ही नहीं फ्री है तो हमारे देश का डेवलपमेंट कैसे होगा, poverty कैसे निकलेगी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट मानते थे कि पॉलिटिकल फ्रीडम होना चाहिए और पॉलिटिकल फ्रीडम अगर होगा तभी हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सकेगी। He believed that colonialism and imperialism had hindered the economic development of India and that political freedom was necessary for India to achieve economic development. अगर आपको इकोनॉमिक तौर पर डेवलप होना है या इकोनॉमिकली अपनी कंट्री को अच्छी प्रोग्रेस दिलानी है तो आपको सबसे पहले तो पॉलिटिकली फ्री होना पड़ेगा। Income distribution and poverty alleviation पे इनका बहुत ज़्यादा जोर था। ये, ये जो इनकम इनइक्वालिटी थी देश में जो बढ़ती चली जा रही थी, इसको लेकर के इन्होंने बहुत ज़्यादा ये चिंतित रहते थे, बहुत ज़्यादा इन्हें ये सारी चीज़ें परेशान करती थी। इंडिया की जो poverty है उसका सारा ब्लेम या फिर सारे जो आप कह सकते हैं जो रीज़न है वो इन्होंने ब्रिटिश कॉलोनियल सिस्टम को ही दिया है। He advocated for progressive taxation, land reform, social welfare programs to reduce poverty and inequality. देखिए land reforms की तो एक बड़ी सी इन्होंने स्कीम दी थी कि क्या-क्या land reforms इंडिया में होने चाहिए, जो आगे हम वीडियो में डिस्कस भी करने वाले हैं, सो वहाँ पर हम लोग देख लेंगे। Self sufficiency and economic independence, ये अपनी कंट्री को एक सेल्फ सफिशिएंट इकोनॉमी बनाना चाहते थे। ये चाहते थे कि जो फॉरेन एड है या फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उस पर डिपेंड नहीं होना चाहिए कि बाहर से मदद आएगी या बाहरी जो लोग हैं वो आकर नई टेक्नोलॉजी को यहाँ पर लेकर आएंगे या नया कुछ इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर सेटअप करेंगे, ऐसा नहीं है। वो चाहते थे हमारी इकोनॉमी खुद एक सेल्फ सफिशिएंट इकोनॉमी हो, हमारे यहाँ बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट हो या हमारे यहाँ चीज़ें प्रोड्यूस की जाए, हमारे जो लोग हैं उन्हें ज़्यादा काम मिले। He advocated for the development of indigenous industries and the conservation of natural resources. अपने यहाँ की इंडस्ट्रीज़ पे इन्होंने जोर दिया, भले वो कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हो, भले वो किसी भी तरीके की इंडस्ट्रीज़ हो। तो ये इनका कुछ इंपॉर्टेंट economic ideas था। अब यहाँ से हमारे वीडियो का जो मेन पार्ट है that is poverty पर इनके क्या विचार थे, किस तरीके से। देखिए poverty यानी गरीबी, गरीबी को लेकर इनके विचार काफ़ी हद तक जो दादा भाई नौरोजी के विचार थे उनसे बहुत ज़्यादा मेल खाते। दादा भाई नौरोजी ने भी अपनी ड्रेन ऑफ वेल्थ की जो थ्योरी दी थी उसमें भी इन्होंने Britishers का जो रूल है या जो ब्रिटिश कॉलोनियल सिस्टम है इसको काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिबल माना था भारत की गरीबी के पीछे, कि जो अंग्रेज़ है उनकी जो पॉलिसीज़ है, उन्होंने जो चीज़ें कर रहे हैं वो, वो जिस तरीके से शासन कर रहे हैं उसकी वजह से भारत को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो सेम चीज़ RC dutt भी बताते हैं अपनी बुक में फेमाइंस इन इंडिया। मैंने अभी बताया था फेमाइंस इन इंडिया में ही इन्होंने गरीबी के बारे में ज़्यादा बात की है। ये क्या बताते हैं कि जो ब्रिटिश रूल है या ब्रिटिश की जो पॉलिसीज़ है वही मेनली आपका रिस्पॉन्सिबल है भारत की गरीबी के लिए। अब जो मेन कॉजेज़ है उनको हम लोग देख लेते हैं। रिकरेंस ऑफ फेमाइंस, बहुत बार फेमाइंस आते हैं इंडिया में, आपने फेमस बंगाल फेमाइन सुना होगा, और भी बहुत बार, और बहुत ख़राब ख़राब कंडीशंस होती रहती हैं इंडिया में। नेक्स्ट ही बताते हैं आपका लो प्रोडक्टिविटी है। लैंड टैक्स सिस्टम बहुत ज़्यादा डिफेक्टिव है। डीके ऑफ कॉटेज इंडस्ट्रीज़ यानी कॉटेज इंडस्ट्रीज़ है वो धीरे धीरे मार्केट कंपटीशन या फॉरेन इंडस्ट्रीज़ जो यूरोपियन कंट्रीज़ की इंडस्ट्रीज़ है उनके साथ कॉम्पीट करते करते धीरे धीरे डिक्लाइन हो रही है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये उतना अच्छे से कॉम्पीट तो कर नहीं पाती हैं। इनके जो प्रोडक्ट्स है वो कंपेयर उतना ज़्यादा चीप नहीं होते जितने आपके फॉरेन कंट्रीज़ के प्रोडक्ट होते हैं। तो इसकी वजह से आपका डिक्लाइन देखा जा रहा है कॉटेज इंडस्ट्रीज़ में भी। तो among the causes responsible for low productivity of land he pointed out unfavourable. देखो लैंड का तो लो प्रोडक्टिविटी इस वजह से क्योंकि अनफेवरेबल क्लाइमेट है, कभी बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, कभी बहुत कम बारिश होती है, पुअर एग्रीकल्चरल टेक्निक्स है, क्योंकि देखो इस टाइम तक कोई ग्रीन रिवॉल्यूशन तो हुआ नहीं था, तो ये पुराने ज़माने की बात हो रही है। तो वहाँ पर इंडिया का जो एग्रीकल्चर की कंडीशन थी वो बहुत अच्छी नहीं थी, सॉइल भी थोड़ी ख़राब थी, इनएडिक्वेट इक्विपमेंट्स थे, बहुत ज़्यादा मशीनरी नहीं थी, ट्रैक्टर वैक्टर थोड़ी था उस ज़माने में, तो हल चला रहे हैं और ये वो, तो प्रोडक्टिविटी बहुत ही कम होती थी। और low standard of living of farmers was due to high density of population, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन भी थी और जो खेती करते थे, जो फसल के जो दाम थे वो सब भी बहुत कम था, और जो टैक्स था वो जो भारतीय लोग थे या जो भा-, भारत का एक कोई भी भारतीय जो है उस पर जो टैक्स लगता था वो बाहर के देशों के जो नागरिक है उनके मुकाबले तो बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जाता था यार, चाहे कोई भी नागरिक हो आपके, चाहे वो कि-, किसान हो या फिर दूसरे जो ट्रेडर्स होते थे, सब पर बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जाता था, अलग-अलग तरीके के टैक्सेस लिए जाते थे, पता नहीं किस किस चीज़ के टैक्स ले लेते थे। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा परेशान किया जाता था जो आपके भारत के लोग हैं या जो भारतीय लोग हैं, किसके द्वारा, Britishers के द्वारा। तो इन्हीं सारी चीज़ों को लेकर के ये पॉइंट करते हैं, यही सारी चीज़ें जो है वो भारत की poverty यानी गरीबी के कारण है, मुख्य कारण है। The poverty of India was aggravated by the extravagant selfish financial administrative. साथ ही साथ जो ब्रिटिश जो आपके एडमिनिस्ट्रेटर्स थे या जो शासन करते थे यहाँ पर, वो बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रावेगेंट थे। उनकी जो लाइफ थी बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं लग्जूरियस लाइफ थी, बहुत उल्टे सीधे खर्चे करते थे, उनके आराम से रिलेटेड बहुत पैसा खर्चा होता था, उनके फालतू की उल्टी सीधी पॉलिसी बनाते थे, उल्टी सीधी तरीके से होता नहीं, बिल्कुल ही आप पैसा चूस लेते थे भारतीयों से और अपना एंजॉयमेंट करते थे, अपने लिए बढ़िया बढ़िया चीज़ें करते थे। तो इन सब चीज़ों की वजह से एक ड्रेन ऑफ वेल्थ, अगेन यहाँ पर हम लोग देखिए ऑल्दो ड्रेन ऑफ वेल्थ जो है वो आपका नौरोजी का कंसेप्ट है, लेकिन यहाँ पर भी हम लोग थोड़ा बहुत उनको तो जो मेजर पॉइंट्स थे ड्रेन ऑफ वेल्थ के उनको यहाँ पर दे सकते हैं कि कैसे किस किस तरीके से जो Britishers हैं उन्होंने भारत को लूटा है या फिर भारतीयों को परेशान किया है, उनकी गरीबी में उनके पीछे किस तरीके से ब्रिटिश रूल का हाथ है, ये सारी चीज़ें RC dutt ने भी डिस्कस की थी। He felt that nearly half of the revenue received in India was remitted out of the country. ये क्या कहते हैं कि भारत से जो भी कर वसूला जाता था, जो भी लोगों से पैसा लिया जाता था, वो आधे से ज़्यादा तो यार ये जो अंग्रेज़ है वो अपने देश भेज देते थे, किसी तरीके से अपने जो फैमिली मेम्बर्स है उन्हें दे दिया, कुछ इंडस्ट्रीज़ वहाँ पर पैसा लगा दिया वहाँ की इंडस्ट्रीज़ पे, और यहाँ से पैसा लेते थे, यहाँ वालों को लूटते थे और अपने देश में जाकर उसे अच्छी जगह इन्वेस्ट कर देते थे। तो इन सब चीज़, यही सारे जो मेन आप कह सकते हैं चीज़ें थी जिसकी वजह से poverty फैल रही थी इंडिया में।
और साथ ही साथ जो हमारी जो विलेज इंडस्ट्रीज़ थी वो भी कैसे धीरे धीरे ख़त्म हो गई, क्योंकि भाई यार यूरोपियन कंट्रीज़ की जो इंडस्ट्रीज़ है उनके साथ तो ये कॉम्पीट उतना अच्छे से कर नहीं पाई। तो इस वजह से क्या हुआ, हमारी जो घर की इंडस्ट्रीज़ थी उन्हें बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से हम कह सकते हैं कंपटीशन फेस करना पड़ा और वो धीरे धीरे डिक्लाइन हो गई। अब फिर जब इंडस्ट्रीज़ कम पड़ गई भारत देश में या, या जो कॉटेज इंडस्ट्रीज़ है उनकी हालत ख़राब हो गई, तो फिर से जो लोग हैं या जो भारतीय है वो किस पर एग, एग्रीकल्चर पर डिपेंड होने लगे और फिर से वही एग्रीकल्चर की वजह से वो उतना ज़्यादा नहीं कमा पा रहे थे या उतना ज़्यादा उनका आप कह सकते हैं स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ नहीं रही थी। साथ ही साथ जो विलेज सेल्फ गवर्नमेंट है, विलेज सेल्फ गवर्नमेंट यानी पंचायत हो गई या जो मतलब पंचायत स्ट्रिक्ट सेंस में नहीं कहेंगे, उस टाइम पर जो भी आपकी विलेज सेल्फ गवर्नमेंट चलती थी उन सब पे भी क्या Britishers का भैया अपना वो अपना चलाएंगे, अपने हिसाब से करेंगे, अपने रूल्स लगा देंगे, तो उस सब की वजह से जो विलेज सेल्फ गवर्नमेंट है वो भी धीरे धीरे करके ख़त्म होने लगी। जबकि जो विलेज सेल्फ गवर्नमेंट का एक जो आइडिया है ये बरसों पुराना है, ये भारत देश में बहुत ही सदियों से रहा है और इसी से बहुत ज़्यादा भारतीयों को फ़ायदा भी होता था। लेकिन धीरे धीरे Britishers ने क्या किया, इस ये जो बहुत ही पुरानी जो चीज़ थी ही इसको भी इन्होंने धीरे धीरे ख़राब कर दिया, करप्ट कर दिया ऑन वेरी लोअर लेवल। तो बिल्कुल ही नीचे स्तर से भी भारतीयों को बिल्कुल ख-, एक तो ऊपर स्तर पे तो आपका वहाँ पर लूट रहे ही थे, टैक्स लगा रहे थे, ये वो पॉलिसीज़ ख़राब कर रहे थे, नीचे तक ये लोग घुस गए थे बिल्कुल, मतलब विलेज लेवल पे भी क्या इन्होंने अपनी नीतियाँ लगाना चालू कर दी, अपनी सारी चीज़ें करना स्टार्ट कर दिया, अपने तरीके से लोगों को परेशान करना स्टार्ट कर दिया। ये कुछ रीजंस थे जो कि आपके poverty के लिए ज़िम्मेदार थे RC dutt के अकॉर्डिंग। अब हम लोग देखेंगे आखिर इस poverty को मिटाया कैसा जाए। सबसे पहले revival of cottage industries to remove unemployment and under employment. जो हमारी कॉटेज इंडस्ट्रीज़ है उनको बहुत ज़्यादा रिवाइवल की ज़रूरत है, उनका जो है आप पुनर् समथिंग होता है वर्ड, पुनर्जागरण या ऐसा कुछ, I am not sure. तो जो रिवाइवल है वो करना चाहिए आपको कॉटेज इंडस्ट्रीज़ का, ताकि जो है एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा से ज़्यादा जनरेट हो सके। इरिगेशन फैसिलिटीज़ को भी अच्छे से बढ़ाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप इरिगेशन कैसे, जैसे टैंक्स और कैनाल्स की मदद से इरिगेशन होता है ना, तो थोड़ा उसको भी डेवलप करना चाहिए ताकि मानसून पर से डिपेंडेंस ख़त्म हो जाए भारत में। तभी तो फेमाइंस आते हैं बहुत ज़्यादा और कभी-कभी फसल बहुत अच्छी हो जाती है, कभी-कभी बिल्कुल ही ख़राब हो जाती है। Economy in government expenditure and reduction of purchase stores in England, यानी जो सरकारी खर्चे उसमें थोड़ी सी कमी की जाए। इकोनॉमी का मतलब होता है इकोनॉमिकल, मतलब जो अच्छा हो, अ, कहते हैं ना इकोनॉमिकल होना, यानी सस्ता हो, सस्ता तो नहीं बोलेंगे, ये अच्छा हो जो बहुत ही महंगा ना हो, खर्चीला ना हो, ठीक। तो हमारे जो सरकार का खर्चा है उसे थोड़ा सा कम करना चाहिए। The rate of interest on public डेप्ट should be lowered, यानी जो पब्लिक डेप्ट है उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा कम करना चाहिए। दत्त ने क्या बोला है कि एक्साइज ड्यूटी हटानी चाहिए भारतीय इंडस्ट्रीज से, और साथ ही साथ इन्होंने इंटरेस्ट रेट को कम करने के बारे में तो इन्होंने बोला ये। Creation of a sinking fund, sinking fund क्या होता है? एक ऐसा फंड होता है जिसमें हर कुछ कुछ समय पे या एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम में सरकार जो होती है वो, वो जो जनता से लिया हुआ कर्ज है यानी पब्लिक डेप्ट है उसको चुकाने के लिए कुछ कुछ पैसा डालती रहती है, और फिर एक पर्टिकुलर एक साल के बाद या दो साल के बाद उस फंड में से पैसा निकाल करके लोगों में बांट देती है या वापस उन्हें जो उनसे पैसा लिया था उसे वापस कर देती है। Sharing of civil and military expenditure incurred. अच्छा, ये क्या कहते हैं कि जो भैया हमारे देश को मेंटेन करने के लिए अगर आप आर्मी लगा रहे हो या सिविल लगा रहे हो, कुछ भी लगा रहे हो, आप पुलिस वुलिस लगा रहे हो, तो उसका खर्चा केवल हमारे देश वाले क्यों दे? उसका खर्चा आप भी तो उससे, क्योंकि आपकी कॉलोनी है, आप इसको मेंटेन कर रहे हो भारत देश को, तो आप अपने देश से भी इसमें थोड़ा सा शेयर तो करो ना, आप पूरा पैसा क्यों हमारे देश से लोगे? Larger employment of Indians in civil services, ये खुद एक सिविल सर्वेंट थे शायद, हाँ ये खुद एक सिविल सर्वेंट थे, तो ये क्या कहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट ऑफ सिविल सर्वेंट्स होना चाहिए, जो भारतीय हैं उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सिविल सर्विसेज में लगाना चाहिए। Prohibition of railway construction from state loans, state loans की मदद से रेलवे को ना बनाया जाए, ऐसा इन्होंने बताया। अब देखो इन्होंने एक लिस्ट ऑफ land reforms भी दी थी जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। सॉरी, ये क्या कहते हैं कि लैंड रेवेन्यू सिस्टम जो है वो बहुत ही करप्टेड है भाई। इसमें काफ़ी हद तक इन्होंने आप कह सकते हैं रैयतवाड़ी जो सिस्टम था उसको इन्होंने इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश की थी। रैयतवाड़ी सिस्टम में क्या होता था कि 30 साल से ज़्यादा समय के लिए जो लैंड सेटलमेंट है वो नहीं होता था, यानी 30 साल तक का ही मैक्सिमम हो सकता था। तो उसी चीज़ को इन्होंने यहाँ पर कहा है। Cess on land tax should not exceed six percent, six percent से ज़्यादा सेस नहीं लगना चाहिए। In those areas where the permanent settlement had not been introduced, the revenue collected by the landlords on behalf of the state should. तो ऐसे जो एरियाज है वहाँ पर जो लैंडलॉर्ड्स होते हैं या जो ज़मींदार्स होते हैं वो 15% से ज़्यादा का आपका रिवेन्यू को कलेक्ट ना करे, या जो भी प्रोड्यूस उन्होंने जो भी फसल उगाई है किसानों ने उसका 15% से ज़्यादा वो ना ले, ऐसा इन्होंने सजेस्ट किया। और जहाँ पर अगर स्टेट ने कुछ डायरेक्शंस दिए हुए हैं लैंड रिवेन्यू के, so it should not exceed 20% and.
And the average revenue for the district should not exceed 10%। इतना इन्होंने ये land reforms के लिए बताया था। अब हम लोग देख लेंगे place in history of Indian economic thought. RC dutt जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल और इकोनॉमिक लीडर थे। ये इनका जो प्लेस है Indian economic thought में बहुत ही, ही प्रोमिनेंट रहा है, क्योंकि इन्होंने जो ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म का पूरा एनालिसिस किया था वो बहुत ही अलग था और बहुत ही अच्छा इन्होंने एनालिसिस किया था। इन्होंने इंडियन सोसाइटी के वेलफेयर के लिए, poverty को इरेडिकेट करने के लिए जो मेथड्स बताए थे और जो भी इन्होंने रेमेडीज सजेस्ट की थी, प्रोटेक्शन की ये बात करते हैं, इनके जो भी स्टेट इंटरवेंशन से रिलेटेड आइडियाज़ है, ये सभी क्या है एक अच्छे स्टेट को बनाने में मदद करते हैं। इस वजह से his work has influenced generations of Indian economist and policy makers and his ideas continue to be debated and discussed in the contemporary economic discourse in India. आज भी इनके आइडियाज़ को पढ़ा जाता है, इसके ऊपर बातचीत की जाती है, डिबेट किया जाता है। सो, इसकी वजह से ये आज भी Indian economic thought के बहुत ही प्रोमिनेंट एंड इकोनॉमिक थिंकर रहे हैं। आपको इस टॉपिक के हैंड रिटन नोट्स में telegram channel पर मिल जाएंगे, आप लोग वहाँ से ज्वाइन करके इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं इन पीडीएफ फॉर्म। अगर आपको कुछ डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And thank you for watching.